मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजनान्तर्गत 523 जोड़ों ने थामा एक दूजे का हाथ 417 जोड़ों ने लिए फेरे 106 जोड़ों का पढ़ा गया निकाह जनप्रतिनिधियों अधिकारियों के आशीर्वाद के साथ मिली सौगात बरेली 20 जनवरी। समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत जनपद बरेली में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम का आयोजन बरेली क्लब में किया गया, जिसमें तहसील सदर, मीरगंज एवं फरीदपुर के अंतर्गत आने वाले विकासखंड के एवं नगरीय निकाय के 523 जोड़ों का विवाह संपन्न हुआ। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम में आज एक ओर जहां 417 जोड़ों ने एक दूसरे के साथ सात फेरे लिए और दूसरी तरफ 106 जोड़ों का काजी द्वारा निकाह पढ़वाया गया। समाज कल्याण विभाग द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम की तैयारी विभागीय अधिकारी, अन्य जिला स्तरीय अधिकारी तथा मुख्य विकास अधिकारी के निर्देशन में की गई थी। माननीय मुख्यमंत्री जी की प्राथमिक योजनाओं में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम के आयोजन को सफल बनाने के लिए दो माह से तैयारियां चल रही थी। बारातियों के स्वागत और वधु को विदाई के समय दिए जाने वाले उपहार में कहीं कोई कमी न रह जाए, इसके लिए मुख्य विकास अधिकारी की अध्यक्षता में गठित जिला स्तरीय समिति ने हर कार्य के लिए विशेष ध्यान रखा। वर वधु को वैवाहिक जीवन की नई शुरुआत करने के लिए आशीर्वाद के साथ विभिन्न सौगातों में pressure, dinner set, ceiling fan, बिछिया, पायल, बक्सा, क्रॉकरी सेट, पैंट शर्ट का कपड़ा, साड़ी आदि उपहार दिए गए तथा उनके सुखद जीवन के लिए कामना की गई। इसके साथ वधु को उसके नाम से खुले बैंक बचत खाता में पैंतीस हजार रुपये की धनराशि भी दी जा रही है। जिला समाज कल्याण अधिकारी द्वारा जानकारी दी गई कि मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम में आज विकास खंड भोजीपुरा के साठ, बिथरी चैनपुर के उनतीस, क्यारा के अट्ठाईस, फतेहगंज पश्चिमी के चौवन, मीरगंज के इकसठ, भुता के एक सौ उनहत्तर, फरीदपुर के अस्सी, नगर निगम के चौदह, नगर पंचायत धौराटांडा के शून्य तीन, नगर पंचायत रिठौरा के शून्य तीन, नगर पंचायत शाही के शून्य दो, नगर पंचायत फतेहगंज पश्चिमी के शून्य दो, नगर पंचायत मीरगंज के शून्य तीन, नगर पंचायत शीशगढ़ के शून्य छह, नगर पंचायत फतेहगंज पूर्वी के शून्य पाँच तथा नगर पालिका परिषद फरीदपुर के शून्य चार जोड़ों का विवाह संपन्न हुआ। इस अवसर पर जनप्रतिनिधियों में मां शून्य सांसद संतोष कुमार गंगवार, मां शून्य विधान परिषद कुंवर महाराज सिंह, माननीय जिला पंचायत अध्यक्ष रश्मि पटेल, मां शून्य विधायक कैंट संजीव अग्रवाल, मां शून्य विधायक बिथरी चैनपुर डॉ शून्य राघवेंद्र शर्मा, मां शून्य विधायक मीरगंज डॉ शून्य डी शून्य सी शून्य वर्मा, अधिकारियों में मंडलायुक्त सौम्या अग्रवाल, जिलाधिकारी रविंद्र कुमार, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक घुले सुशील चंद्रभान, मुख्य विकास अधिकारी जग प्रवेश, परियोजना निदेशक तेजवंत सिंह, डीसी मनरेगा हसीब अंसारी, जिला समाज कल्याण अधिकारी मीनाक्षी वर्मा एवं संबंधित खंड विकास अधिकारी सहित अन्य समस्त अधिकारीगण उपस्थित रहे। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजनान्तर्गत 523 जोड़ों ने थामा एक दूजे का हाथ, 417 जोड़ों ने लिए फेरे, 106 जोड़ों का पढ़ा गया निकाह। जनप्रतिनिधियों अधिकारियों के आशीर्वाद के साथ मिली सौगात। बरेली, 20 जनवरी। समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत जनपद बरेली में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम का आयोजन बरेली क्लब में किया गया, जिसमें तहसील सदर, मीरगंज एवं फरीदपुर के अंतर्गत आने वाले विकासखंड के एवं नगरीय निकाय के 523 जोड़ों का विवाह संपन्न हुआ। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम में आज एक ओर जहां 417 जोड़ों ने एक दूसरे के साथ सात फेरे लिए और दूसरी तरफ 106 जोड़ों का काजी द्वारा निकाह पढ़वाया गया। समाज कल्याण विभाग द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम की तैयारी विभागीय अधिकारी, अन्य जिला स्तरीय अधिकारी तथा मुख्य विकास अधिकारी के निर्देशन में की गई थी। माननीय मुख्यमंत्री जी की प्राथमिक योजनाओं में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम के आयोजन को सफल बनाने के लिए दो माह से तैयारियां चल रही थी। बारातियों के स्वागत और वधू को विदाई के समय दिए जाने वाले उपहार में कहीं कोई कमी न रह जाए, इसके लिए मुख्य विकास अधिकारी की अध्यक्षता में गठित जिला स्तरीय समिति ने हर कार्य के लिए विशेष ध्यान रखा। वर-वधु को वैवाहिक जीवन की नई शुरुआत करने के लिए आशीर्वाद के साथ विभिन्न सौगातों में pressure, dinner set, ceiling fan, बिछिया, पायल, बक्सा, क्रॉकरी सेट, पैंट शर्ट का कपड़ा, साड़ी आदि उपहार दिए गए तथा उनके सुखद जीवन के लिए कामना की गई। इसके साथ वधु को उसके नाम से खुले बैंक बचत खाता में पैंतीस हजार रुपये की धनराशि भी दी जा रही है। जिला समाज कल्याण अधिकारी द्वारा जानकारी दी गई कि मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह कार्यक्रम में आज विकास खंड भोजीपुरा के साठ, बिथरी चैनपुर के उनतीस, क्यारा के अट्ठाईस, फतेहगंज पश्चिमी के चौवन, मीरगंज के इकसठ, भुता के एक सौ उनहत्तर, फरीदपुर के अस्सी, नगर निगम के चौदह, नगर पंचायत धौराटांडा के शून्य तीन, नगर पंचायत रिठौरा के शून्य तीन, नगर पंचायत शाही के शून्य दो, नगर पंचायत फतेहगंज पश्चिमी के शून्य दो, नगर पंचायत मीरगंज के शून्य तीन, नगर पंचायत शीशगढ़ के शून्य छह, नगर पंचायत फतेहगंज पूर्वी के शून्य पाँच तथा नगर पालिका परिषद फरीदपुर।